Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11 english की पोम जिसका नाम है a photograph written by Shirley Toulson. ठीक है, तो ये जो पोएम है इसमें हमारी पोएटिस ने हमें बताया है अपनी मदर के बारे में और एक फोटोग्राफ के बारे में, तभी पोएम का नाम है फोटोग्राफ। ठीक है, तो होता क्या है इस पोएम के अंदर, उनकी जो मदर है अब वो नहीं है और वो अपनी मदर को याद कर रही है, एक मेमोरी वो काइंड ऑफ याद कर रही है। क्या याद करती है वो कि उनकी मदर की एक फ़ोटो थी जिसमें वो एक बीच हॉलीडे पे गई हुई थी और साथ में उनकी मदर की दो बहनें थी, मतलब समझ लो कि उनकी मासियाँ। तो वो कहती हैं कि मेरी मदर जब ज़िंदा थी तो वो उस समय पे ना वो वाली फ़ोटोग्राफ देखती थी और बहुत खुश होती थी देख के, और वो अपने बचपन को याद करती थी कि अरे वाह हम ऐसे घूमने गए थे और ऐसे कैसे हम लोगों को तैयार कर रखा है। देख के वो हंसती थी उस फोटोग्राफ को। उस समय वो बारह साल के करीब होंगी उनकी मदर। और हमारी जो पोइटेस हैं उन्हें क्या याद आता है, उन्हें अपनी मदर उस फोटो को देखते हुए हंसते हुए याद आती है। तो इसमें समझो कि आप दो तरीके से दो लोग चीज़ों को याद कर रहे हैं। एक वो अपनी मदर को एक्सप्लेन करती है कि कैसे वो अपने खोए हुए बचपन को याद करती थी, और हमारी जो पोएटिस हैं वो अपनी मदर को याद कर रही है कि कैसे वो जब जिंदा थी तो वो उनके साथ टाइम स्पेंड करती थी और उनकी हंसी को वो याद करती है जैसे वो फोटो देखते हुए हंसा करती थी। ठीक है, और वो जो है इस बात पे उन्होंने ये पोएम लिखी है। ठीक है, तो चलो पढ़ते हैं, बहुत सिंपल ईजी और बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम है ये। ठीक है, तो the cardboard shows me how it was. अब यहाँ पे कार्डबोर्ड मतलब ही फोटोग्राफ से है। देखो क्या होता है, कई बार फोटोग्राफ को कार्डबोर्ड पे पेस्ट कर दिया जाता है सो that photograph अच्छे से स्टोर होके रहे। यानी कि ये बहुत पुराने ज़माने की फ़ोटो है, आप समझ लो उनकी जब मदर भी हमारी ऑथर की जो है पोएटिस की जब बारह साल की थी तब की फ़ोटो है ये। तो ऐसे जो है ना उसको स्टोर अच्छे से, ख़राब ना हो फोटो, तो उसे कार्डबोर्ड पे लगा दिया गया होगा, तो वो उस फोटोग्राफ को ही कार्डबोर्ड कह रही हैं। तो the cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hand and she the big girl some 12 years or so. तो वो कहती है कार्डबोर्ड शोज मी, यानी कि वो जो फोटो थी, फोटो पे क्या दिख रहा था कि जब दो गर्ल कजन्स, यानी कि दो गर्ल कजन्स और उनकी मदर जो है घूमने के लिए गए थे कहाँ पे, बीच पे, each one holding one of my mother's hand, यानी कि उनकी दोनों मासियों ने एक एक ने जो है उनकी मदर का हैंड पकड़ रखा था, मदर उनकी बीच में थी। ठीक है, she the big girl some twelve years और सो, और इस समय पे उनकी एज क्या है, वो बारह साल की है उनकी मम्मी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. ठीक है, और क्या कर रही हैं वो उसमें जो है फोटो में क्या पोज दे रही हैं वो समझ लो आप, ये फोटो है उसमें ये हमारी पोएटेस की मदर हो गई, ये उनकी दोनों मासियाँ हो गई। ठीक है, तो कह रही हूँ तीनों जो है उनके हवा में बाल जो है बिल्कुल ऐसे उड़े हैं क्योंकि वो बीच पे हैं उस समय पे, तो उन तीनों ने ऐसे स्माइल कर रही हैं सो that उनके जो अंकल है वो जो फोटो खींच रहे हैं वो उनकी अच्छी सी एक फ़ोटो आ जाए। ठीक है, a sweet face my mother's that was before I was born. तो कितना प्यारा लग रहा था मेरी मदर का उसमें फेस। वो तब की बात है जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी, ऑब्वियसली जब उनकी मदर बारह साल की है तो वो समय पे पैदा नहीं हुई थी। ठीक है, अब वो क्या कहती हैं, उस फोटो में और क्या दिख रहा होता है, ऑब्वियसली बीच की फोटो है तो उसमें क्या दिखेगा, समुद्र दिखेगा। अब वो समुद्र के बारे में कुछ बताती हैं जो उस फोटो में दिख रहा था, उस कार्डबोर्ड वाली फोटो में। And the sea which appears to have change less was there terribly transient feet. यहाँ से एग्जाम में बहुत क्वेश्चन बन के आने वाले हैं। अब वो कहती हैं जो सी है, जो समुद्र है उस फोटो के अंदर, वो अभी भी अगर मैं आज भी चली जाऊँ इस सेम जगह पे तो वो समुद्र वैसा का वैसा ही दिखेगा। और वही समुद्र क्या कर रहा था, वही सी की लहरें क्या करी थी मेरी मम्मी की और जो वो दोनों लड़कियां थी, जो मासियाँ थी उनकी, उनके पैरों को, उनके जो पैर थे उनको वॉश कर रहा था। क्योंकि ऐसा ही होता है जब हम बीच पे जाते हैं तो लहरें आती हैं और हमारे पैरों पे आती रहती हैं। तो उसी चीज़ को वो कह रही हैं कि उनके पैरों पे भी लहरें आ रही थी उस फोटो के अंदर। बट यहाँ पे उन्होंने एक मीनिंग छुपाया है। यहाँ पे उन्होंने बोला है and the sea which appears to have change less was there terribly transient feet. अब फीट से पीछे, पैरों से पीछे लिखा है टेरिबली ट्रांजिएंट। इसका मतलब क्या हुआ, देखो ट्रांजिएंट मतलब होता है वो चीज़ जो बिल्कुल भी परमानेंट नहीं होती है। तो यहाँ पे वो हमें ये कहना चाह रही हैं कि जो ह्यूमन लाइफ है देखो वो परमानेंट नहीं है। आज उनकी मदर उनके साथ में नहीं है, उस फोटो में उनकी मदर हैं और वो समुद्र भी है और उसके लहरें भी हैं। तो वो कह रही हैं कि मेरी मदर आज मेरे साथ में नहीं है, बट वो समुद्र अगर मैं आज चली जाऊँ तो आज वो वैसा ही होगा, वो चेंज नहीं हुआ है। यहाँ पे वो हमें नेचर की परमानेंस शो कर रही हैं कि नेचर कितना ब्यूटीफुल है और nature is ever lasting and जो हमारी ह्यूमन लाइफ है वो परमानेंट नहीं है। कहीं ना कहीं वो दुख मना रही है इस बात का that her mother is not there with her. ठीक है, तो वो यही कहती है and the sea which appears to have change less, समुद्र वो तो चेंज नहीं हुआ, नेचर परमानेंट रहता है। ठीक है, was there, washed there, there कौन है, उनकी मदर और उनकी बहनें। टेरिबली ट्रांजिएंट फीट, ट्रांजिएंट मतलब क्या है, नॉन परमानेंट फीट, कि इंसान के पैर कैसे नॉन परमानेंट, आज हम है कल नहीं होंगे। ठीक है, तो ये चीज़ वो इसमें एक्सप्लेन कर रही हैं। इस वाले पॉइंट से एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, तो क्वेश्चन आंसर्स के लिए आप फर्स्ट कमेंट चेक कर लेना, वहाँ आपको क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो मिल जाएगी। इस पोएम के हर एक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते हैं अब हम पोएम को। उससे पहले यहाँ पे पैडलिंग का मीनिंग देख सकते हो। पैडलिंग है ना, two girls cousin went paddling. Paddling मतलब होता है समुद्र के किनारे पे बीच पे वॉक करने को पैडलिंग कहते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम, अब आगे बढ़ते हैं। Some twenty thirty years later she would laugh at the snapshot. See Betty and Dolly, she would say, and look how they dressed is for the beach. तो वो याद करनी है, वो कहते हैं बीस तीस साल जब बीत चुके थे, यानी कि जब उनकी मदर की शादी भी हो गई होगी एंड हमारी ऑथर भी पैदा हो गई थी, वो कहती हैं तब बीस तीस सालों बाद जब भी वो इस फोटो को देखा करती थी, फोटो को यहाँ उन्होंने क्या कहा है, स्नैपशॉट कहा है। फोटो को स्नैपशॉट कहा जाता है, जैसे वो स्नैपचैट है ना, समझ जाओ आप, तो ये स्नैपशॉट कहती है। वो कहती है वो स्नैपशॉट को देखती थी और हंसती थी और कहती थी देखो बेटी को देखो, डॉली को देखो। तो बेटी डॉली कौन हो गई, उनकी मासियाँ हो गई। कहती है और देखो इन्होंने हमें कैसे तैयार करा है बीच के लिए। तो इन्होंने मतलब क्या है, वो कह रही है लुक हाउ दे, दे कौन हुए यहाँ पे, मतलब कि हमारी पोएटेस की मदर की भी पेरेंट्स, तो उनके ग्रैंड पेरेंट्स हो गए। वो कहते हैं देखो इन्होंने हमें कैसे तैयार करा है बीच हॉलीडे के लिए। तो ऐसे वो हंसा करती थी देख के।
अब आगे बढ़ते हैं। The sea holiday was her past, mine his a laughter. ये सबसे गहरी लाइन है इस पोएम की। The sea holiday was her past. Her कौन है? हमारी पोएट की मदर, पोएटिस की मदर है, ठीक है। यहाँ पे माइन इज हर लाफ्टर, और उनके लिए क्या है पास्ट? अपनी मदर की हंसी, जैसे वो जब जिंदा थी तो वो हंसा करती थी। Both wry with laboured ease of loss, कहनी है कि बोथ राय, राय मतलब क्या होता है? परेशान होना, क्राई करना, with laboured ease of loss, यानी कि अपने अपने लॉस के लिए। उनकी मदर ने क्या खोया? अपना बचपन, एंड उन्होंने क्या खोया? अपनी मदर नहीं है उनके साथ में अब। तो वो कह रही है बोथ क्राई, क्राई करते हैं, हम दोनों ही परेशान होते हैं, वो तब होती थी, मैं अब होती हूँ, ऑफ this loss, ये जो लॉस हमारे साथ हुआ है, यानी कि वो काफ़ी दुखी है because her mother is not with her, ठीक है। तो विद दिस ये सेकेंड स्टैंजा कंप्लीट। अब पढ़ते हैं third stanza. Now she's been dead nearly as many years as that girl lived, and of this circumstance there is nothing to say at all. Its silence silences. तो अब वो क्या कह रही है? Now she is dead nearly as many years as that girl lived. Girl कौन? अपनी मदर की कहती हैं कि अब उनकी डेथ को ऑलमोस्ट उतने साल हो गए हैं जितने साल उस बच्ची के थे। कौन सी बच्ची? जो उस फोटोग्राफ के अंदर थी। तो फोटोग्राफ में उनकी मदर की एज 12 साल थी ना, तो वो यही कहना चाह रही है she is been dead nearly as many years as that girl lived, यानी कि ऑलमोस्ट 12 साल हो चुके होंगे अब उनकी मदर को चल बसे, ठीक है। And of this circumstance there is nothing to say at all, और अब इस सर्कमस्टेंस में उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। इट्स साइलेंस साइलेंसेस, यानी कि ये शांत जी, ये जो शांति है इस चीज़ की, यानी कि जो एक लाइफ में ना उनके वॉइड क्रिएट हो गया है, एक खालीपन क्रिएट हो गया उनकी लाइफ के अंदर, वो बहुत ज़्यादा परेशान है इस चीज़ से that her mother is not with her, ठीक है। तो यही चीज़ उन्होंने इस पोएम के थ्रू हमें बताई है। लास्ट लाइन में वो कहती है now she is been dead nearly as many years as that girl lived, यानी ऑलमोस्ट 12 ईयर्स हो चुके हैं। And of this circumstance there is nothing to say at all, वो कुछ नहीं कह सकती हैं अब इस चीज़ के ऊपर, एंड वो बहुत ही ज़्यादा मन ही मन बहुत परेशान है और साइलेंट हो गई है, यानी कि ऐसे दुख है, रोती नहीं है वो, ठीक है, she don't cry, मन ही मन बहुत शांत हो गई है और एक खालीपन है उनकी लाइफ में। तो विद दिस ये पोएम आपकी कंप्लीट हो गई है। Class 11 English की पोएम द लेबर्नम टॉप। तो ये बहुत सिंपल सी पोएम है। इसमें हमारे को एक सिनेरियो दिखाया गया है जहाँ पे एक लेबर्नम के पेड़ के ऊपर आके एक चिड़िया बैठती है और वो बिल्कुल लाइफ लाइक हो जाता है। पहले चिड़िया के आने से पहले पेड़ बिल्कुल स्टिल था, दोपहर के समय में कोई भी हवा नहीं चल रही थी, ना ही पत्तियाँ उसकी हिल रही थी इधर उधर हवा से, ना ही उसके ऊपर ज़्यादा सीड्स हैं, यानी कि ये ना सितंबर के महीने की पोएम है। तो इसमें क्या होता है, सितंबर में ऑटम शुरू होने वाला होता है धीरे धीरे, अ, सितंबर के एक महीने बाद ही नवंबर से हमारा जो है ऑटम सीजन शुरू हो जाता है। अक्टूबर में किसी जगह पे कहीं पे अलग-अलग जगहों पे ऑटम सीजन शुरू हो जाते हैं। तो ये जो सिनेरियो यहाँ बताया गया, यहाँ बताया है लेबर्नम ट्री है, उसके जो सीड्स हैं वो कुछ-कुछ गिर रहे हैं और बड़ा ना ऐसा बेजान सा लग रहा है वो पेड़ दोपहर के समय में। फिर एक चिड़िया जब आ जाती है उसके ऊपर, जो एक गोल्ड फिंच बर्ड है, ये ऐसी होती है गोल्ड फिंच बर्ड, तो वो बहुत चहक जाता है क्योंकि उस चिड़िया का नेस्ट होता है उसके अंदर, उसका घोंसला होता है, वो अपने बच्चों को फीड करने आते हैं, कुछ खाना लेके आती है उन्हें खिलाने, तो बिल्कुल ही फिर वो जो बेजान सा लग रहा होता है पेड़ और माहौल इतना शांत सा था, तो वो चहचहाने लगता है because of that चिड़िया, ठीक है। तो यही चीज़ को पोएम में जो है बताया है। अब इस पोएम के पोएट कौन है वो आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में जल्दी से, और मैं आपको पढ़ाती हूँ जल्दी से हमारी ये पोएम द लेबर्नम टॉप, ठीक है। I hope आप लोगों ने कभी लेबर्नम ट्री देखा भी होगा अपनी सराउंडिंग्स में, अगर देखा है तो बताना। कुछ ऐसा सा दिखता है ये लेबर्नम ट्री, ठीक है। तो ये है हमारा लेबर्नम ट्री, जिसने देखा है तो बताना, बहुत ब्यूटीफुल लगता है। येलो कलर के फूल होते हैं इसके, बिल्कुल ऐसे धूप में अगर आप देखोगे और वैसे तो बिल्कुल ऐसे गोल्ड ऐसा लगता है कि जैसे गोल्ड की पत्तियाँ हों इस टाइप से, ठीक है। तो laburnum top is silent quite still, तो साइलेंट भी लिखा है, शांत भी लिखा है, क्वाइट भी लिखा है और स्टिल भी लिखा है। तो तीन शब्द यूज करे गए हैं एक ही बात बताने के लिए कि बहुत बेजान सा लग रहा था उस समय में वो पेड़। The laburnum top is silent मतलब भी वही है, क्वाइट मतलब भी वही है, स्टिल मतलब भी वही है। In the afternoon yellow September sunlight, a few leaves yellowing, all its seeds fallen. तो यहाँ पे पोएट ने हमें बताया है कि कैसा था वो पेड़ उस समय पे। तो लेबर्नम टॉप, जो उसका टॉप वाला हिस्सा था पूरा, वो साइलेंट था, क्वाइट था और स्टिल था। आफ्टरनून थी, दोपहर का समय था तो ऑब्वियसली, अ, धूप निकल रही होगी, और सितंबर का महीना था। तो यहाँ पे आफ्टरनून येलो से मतलब ये है कि भाई दोपहर का समय है तो पीला पीला सही लग रहा होता है ना, हर जगह धूप पड़ रही होती है तो भी येलो मतलब है। और सितंबर सनलाइट का मतलब भी कहीं ना कहीं यही है कि बिल्कुल माहौल कैसा हो रखा था, बिल्कुल येलोइश सा शेड आ रहा था हर जगह पे। और जो पत्ते थे वो तो इस पेड़ के वैसे भी येलो होते ही है, बट हमें ये बताया जा रहा है कहीं ना कहीं हमें ऑटम सीजन का हिंट दिया जा रहा है by saying that a few leaves yellowing, कुछ लीव्स ना ख़राब हो जाती है, जैसे आप देखा है जब पत्तियाँ ख़राब हो जाती है तो वो येलो हो जाती है। एंड ऑल सीड्स फॉलन, और सीड गिरने शुरू हो जाते हैं, जैसे ही पतझड़ आता है ना तो सारी पत्ती मुरझा के पीली पीली ऑरेंज हो जाती है और सीड्स गिरने लगते हैं। तो ये वो महीना है समझ लो आप कि जो है पत्ते जो है गिरने शुरू होने वाले हैं। वैसे ये पेड़ में येलो कलर की ही होती हैं पत्तियाँ, बट जब ये भी मुरझाएंगी तो इनका भी कलर डल होगा ना, तो और ज़्यादा इनका डल कलर लग रहा है येलो शेड में, और सारे के सारे सीड्स वगैरह गिर गए हैं। बहुत शांत सा माहौल है इस पेड़ के ऊपर। ऑटम भी आने वाला है और येलो येलो से क्या शो हो रहा है यहाँ पे, सनलाइट है, दोपहर का समय है। वैसे पोएम्स में शाम दिखाई जाती है, रात दिखाई जाती है, सुबह सुबह का टाइम दिखाया जाता है, हवा चलती हुई दिखाई जाती है पोएम्स के अंदर। सुना कभी किसी पोएम में दोपहर दिखा लो, दो, दिन के दो बजे पोएम लिखी जा रही हो? नहीं ना, ऐसा कहीं होता नहीं है, ठीक है। पोएम में तो ऐसे ही चहचहाने वाला सा माहौल दिखाया जाता है। अब इस पोएम में हमें यहाँ पे कौन सा माहौल दिखाया जाता है, दोपहर में जब धूप में कोई घर से बाहर नहीं निकलता, उस वाले समय को यहाँ पे समझाया जा रहा है। ऐसा ऐसा बिल्कुल स्टिल क्वाइट सा माहौल है हमारे लेबर्नम ट्री में और ट्री के आसपास में।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब क्या होता है। टिल द गोल्डफिंच कम्स। तो देखो अब यहाँ पे ये लाइन ना एक साथ कंटिन्यू होनी है, मैंने सेकंड पेज पे कर दिया है। The laburnum top is silent है, क्वाइट है, और आफ्टरनून में है, येलो में है, सीड्स गिरे हुए हैं। टिल, टिल लगाया यानी कि साइलेंट तभी तक था तब तक वो चिड़िया नहीं आ जाती है। टिल द गोल्डफिंच कम्स, तो वो कह रहे शांति बस उतनी देर की थी जब तक गोल्डफिंच नहीं आई थी। तो जब गोल्डफिंच आती है तब क्या होता है ये अब जानते हैं हम। Till the goldfinch comes with a twitching chirrup. Twitching chirrup मतलब वो चिड़िया को देखा ना चीची चीची करती है एकदम से आके, ऐसे एकदम से पूरी बॉडी पूरी उनकी मूव कर जाती है एक चीची करने में ही, ठीक है। तो वो आके चीची करने लगती है पूरी की पूरी चिड़िया। A suddenness, a startlement at a branch end. और सडननेस एक मूवमेंट होती है, और स्टार्टलमेंट यानी कि हलचल होनी शुरू हो जाती है ब्रांच के एंड पे। आपने देखा होगा कभी भी चिड़िया पेड़ पे आके बैठती है तो एकदम से पेड़ के अंदर नहीं जाती, पहले आके बाहर, अ, जो है डाल होती है पेड़ की, जो ब्रांचेज होती हैं उसके किनारे पे बैठ जाती है, इधर उधर देखती है कि भाई कोई है तो नहीं, कोई डेंजर ना हो। तो वही सडननेस होती है उस चिड़िया के अंदर, आके इधर उधर चिड़िया देखती है, ठीक है, तो मूवमेंट होता है वहाँ पे। Then sleek as lizard and alert and abrupt, she enters the thickness and a machine start up. अब आपको यहाँ समझ नहीं आएगा क्या हो रहा है। देन स्लीक एज लिजर्ड, आपने छिपकली को देखा है कैसे चलती है, समझ में ही नहीं आता कब कहाँ से कहाँ चली जाती है। स्लीक होती है छिपकली, अगर चल के बराबर में से जाएगी तो इतना पता नहीं चलेगा मूवमेंट का, ये नहीं कुछ आवाज़ आएगी आपको, नहीं, स्लीक होती है। वैसे सांप होता है बिल्कुल स्लीक निकल के आ जाए पता नहीं चलेगा कहीं से भी। तो वैसे ही बिल्कुल शांति से बहुत ही आराम से कि किसी को भनक भी ना हो, वो चिड़िया क्या करती है अब जो थिक जो पूरी की पूरी पत्तियाँ थी, बुशेस थी, उनके अंदर चली जाती है। अब वो अंदर जाती है पेड़ के, पहले तो डाल पे बैठी हुई थी बाहर ब्रांच के ऊपर, अब अंदर एंटर करती है, अलर्ट है वो उस समय पे भी, और एकदम से अंदर एंटर कर जाती है, ठीक है। She enters the thickness, thickness मतलब पूरे पेड़ के अंदर एंटर कर जाती है। And then a machine startup, और जैसी ही चिड़िया पेड़ के अंदर चली जाती है, यानी कि घना सा पेड़ के अंदर जब चली जाती है तो मशीन चालू हो जाती है। अब तुमको क्या भाई, कौन सी पेड़ में कौन सी मशीन होती है भाई? हाँ, यहाँ पे मशीन है चिड़िया का घोंसला, और वो चिड़िया के छोटे छोटे बच्चे जो उसका वेट कर रहे थे कि मम्मी खाना लेके आएंगी, तो वो मम्मी को देख के पहले खुश हो गई कि इतनी दूर से उनकी मम्मी खाना लेने गई हुई थी, इतनी देर से वो मम्मी से मिलने थी, तो बच्चे चीची करने लग गए जो घोंसले में है, और साथ में वो भूखे भी थे, वो इसलिए भी चीची कर रहे थे। साथ ही के साथ में मशीन स्टार्टअप से यहाँ पर मतलब ये भी है कि जब बच्चों ने चीची करी, अरे बच्चे तो घोंसले के अंदर पहले भी होंगे ना, जब वो स्टिल क्वाइट उस पेड़ को कह रहे हैं तब तक कुछ भी शांत माहौल था ना, बट जैसे ही वो मदर गोल्डफिंच आई तो माहौल कैसा हो गया, जैसे कि कुछ चहचहाने लग गई सारी की सारी चिड़िया, तो हैप्पीनेस आ गई वहाँ पे, वो स्टिल से हैप्पी हो गया। तो उन्होंने क्या कहा है, मशीन स्टार्टअप। तो एग्जाम में आएगा मशीन स्टार्टअप में क्या क्या चीज़ स्टार्ट हुई है। तो पहला, बच्चे खुश हो गए कि फूड आ गया है, मदर को देख के खुश हो गए। तीसरा, वो जो डल माहौल था, जो लाइफलेस माहौल था, स्टिल क्वाइट साइलेंट की दोपहर जो हो रही थी, अब वो बिल्कुल ही एक लाइफ लाइक मूवमेंट में बदल चुकी थी, ठीक है।
तो क्या होता है, एंड मशीन स्टार्ट्स अप। अब मशीन किसकी स्टार्ट होती है, ऑफ चिटरिंग्स, वो छोटे छोटे जो चिड़िया होंगी उनकी वो भी चिटर करने लगती हैं। ट्रेमर ऑफ विंग, वो अपने पैरों को जो है मूव करने लगती है कि उनको भूख लगी थी। एंड ट्रिलिंग्स, तो वो पूरी मूवमेंट करती है कि उनकी मम्मी आ गई, अब उन्हें खाना मिलेगा। The whole tree trembles and thrills. अब आप यहाँ पे कंट्रास्ट देखो, ऊपर ट्री को कह रहे हैं स्टिल क्वाइट एंड ये वो, अब कैसा हो गया tree, trembles and thrill, thrilling हो गया। थ्रिल कहते हैं ना, मतलब कि कोई एडवेंचरस चीज़ के लिए हम कहते हैं भाई थ्रिलिंग एडवेंचर है। तो अब ट्री बिल्कुल ही लाइफ लाइक हो गया, बहुत ही मूवमेंट हो रही है ट्री के अंदर। ट्री भी आप समझो कि आसपास के माहौल खुश हो चुका है, it's not inactive now. It is the engine of a family. It कौन है, वही गोल्ड फिंच बर्ड जो आई थी, वो इंजन है अपनी फैमिली की। इंजन क्यों है, क्यों कहा जा रहा है उसे इंजन, क्योंकि वही फीड कर रही है अपने बच्चों को, वो खाना लेकर आ रही है। तो जिस तरीके से जो है स्कूटी जो है और जो भी हमारे ऐसे व्हीकल्स होते हैं उनमें भी इंजन होता है, जब तक हम उसको फीड ना करें पेट्रोल तो वो नहीं चलेंगे या डीजल। तो उसी तरीके से ये जो बच्चे हैं ये मशीन कह दिया उनको, और इंजन जो है कौन हो गई, इनकी मदर हो गई जो खाना लेकर आ रही है और फिर पूरी पूरी मशीन को स्टार्टअप कर रही है, ठीक है। She stokes it full then flirts out to a branch end. Stokes मतलब क्या होता है, देखो स्टोक्स एक वर्ब है, इसका मतलब ही ये है कि फ्यूल करना किसी चीज़ को, जैसे पेट्रोल भरवाने हो तो मतलब कि you are stoking it up, ठीक है। तो ये चीज़ उन्होंने लिखी है कि उन्होंने बच्चों को तो मशीन कह दिया, ठीक है, और जो उनकी गोल्डफिंच बर्ड है वो उसे स्टोक कर, यानी कि बच्चों को पूरा खाना खिला दिया। तो बच्चों के खाना खिलाने के सिनेरियो को उन्होंने कहा स्टोक्स इट अप, यानी कि वो जो मशीन है ना बच्चों की, तो उन्हें जितना खाना खिलाना था वो मदर गोल्डफिंच बर्ड खिला देती है। देन फ्लर्ट्स आउट, यानी कि भाग के बाहर चली जाती है। फ्लर्ट्स मतलब ये नहीं फ्लर्ट कर रही है वो, नहीं, वो उड़ के एकदम से बाहर चली जाती है टू अ ब्रांच एंड, मतलब कि जहाँ से आई थी ना ब्रांच के किनारे से डाली के किनारे पे वो पहुँच जाती है, क्योंकि उसका काम था भी बच्चों को खाना खिलाना दोपहर के समय में, तो वो खाना खिला देती है। तो स्टोक्स मतलब क्या है, stokes it full. Stokes it full वो प्रोसेस है जिसमें जो मदर गोल्डफिंच बर्ड है उन्होंने बच्चों को खाना खिलाया है। जैसे हम पेट्रोल डालते हैं जो है स्कूटी के अंदर, या किसी भी मशीन को अगर चलने के लिए अगर कोई, अ, उसको ऑयल की ज़रूरत है तो वो फिल करते हैं, वैसे ही ये जो बच्चे हैं मशीन है जो इनको क्या है, इनको खाने की ज़रूरत है तो इनको खाना खिला देती है मदर गोल्डफिंच बर्ड। और इंजन भी है मदर गोल्डफिंच बर्ड, क्योंकि चला कौन रहा है, ट्रेन को कौन चलाता है, उसका इंजन चलाता है ना। तो ये एक तरीके से अपने फैमिली की इंजन, अगर फैमिली को आगे चलाना है कि वो चाहती है बच्चे बड़े हों और उड़े ना सीखे वो भी, तो उन्हें अच्छा खाने की ज़रूरत है, तो वो खाना कौन ला रही है, मदर गोल्डफिंच बर्ड ला रही है। तो अब वापस आते हैं इस पर। Then flirts out to a branch end, वो ब्रांच के एंड किनारे पे आ जाती है, showing her barred face identity mask. अब ये मतलब क्या, बैरेड फेस आइडेंटिटी मास्क मतलब क्या है, देखो ये जो गोल्ड फिंच बर्ड होती है ना, ये काफ़ी डिफरेंट टाइप की होती है, पीले से रंग की होती है। आपको अगर ये लेबर्नम के ट्री पे बैठ जाए तो आपको दिखाई भी नहीं देगी, क्योंकि लेबर्नम की पत्तियाँ भी पीले रंग की होती है और ये पूरी बर्ड भी पीले रंग की है। बस एक चीज़ जो आइडेंटिफाई कर सकते हो आप इसको, वो है काले रंग की ऐसी पट्टी जा रही होती है इसके यहाँ आँख के पास से, ये आप देख सकते हो फोटो में, मैं जूम करके दिखाती हूँ। तो बस ये है, ये इसका मास्क टाइप है, जिससे आप इसको पहचान सकते हो, वरना अगर ये पीले रंग के फूलों के बीच में या, अ, जो है पत्तियों के बीच में बैठ जाए तो यू कैन नॉट अंडरस्टैंड कि कोई चिड़िया ऊपर है भी या नहीं है। बस ये जो मास्क है ना इसका, ये इसकी आइडेंटिटी को रिवील करता है। तो यही चीज़ पोइट ने लिखी है, that bearing its identity, showing her bare face identity mask, ठीक है। तो आइडेंटिटी मास्क क्या है, वो ब्लैक कलर की पट्टी जो उसके फेस पे है, ठीक है। Then with eerie delicate whistle chirrup whisperings. Then eerie मतलब होता है ऐसा कोई चीज़ ना, ईरी मतलब होता है आपके थोड़ा सा डरावना भी आप कह सकते हो, अनफेमिलियर सी चीज़ होती है ईरी, ईरी एटमॉस्फेयर कहते हैं उसको। फिर एकदम से वो विसल करती है, चिरप करती है, विस्पर करती है, यानी कि चिड़िया की बोलने का तरीका ही है, अलग से टाइप की चीची करती है वो आपकी बारी, पहले वाली टाइप की नहीं करती है। She launches away, फिर वो लॉन्च करती है जैसे एरोप्लेन लॉन्च करता है, टुवर्ड्स द इनफाइनाइट। इनफाइनाइट क्या है यहाँ पे, आसमान, sky. And the laburnum top subsidize to empty, और फिर से लेबर्नम टॉप क्या हो जाता है, एम्प्टी, खाली हो जाता है, फिर से वो स्टिल हो जाता है जैसे वो पहला था। तो विद दिस ये पोएम आपकी कंप्लीट होती है। 11 english की poem the voice of the rain, जिसको लिखा है वॉल्ट विटमैन ने। तो वॉल्ट विटमैन की बहुत सारी पोएम्स है और काफ़ी एक अच्छा सा मैसेज देते हैं ये अपनी पोएम के थ्रू। अब इसमें ये क्या करने वाले हैं, थोड़ी अलग सी भी होती है इनकी पोएम। तो इस अलग सी पोएम में ये क्या करें, ये ना रेन से बातें करेंगे, यानी कि बारिश हो रही है और ये बारिश से खूब सारी बातें करने वाले हैं। तो कॉन्वर्जेशन मिले बनेगी इनकी और बारिश के बीच में, और क्या कॉन्वर्जेशन है वो हम इनकी पोएम में पढ़ेंगे। तो पहली लाइन से स्टार्ट करते हैं हम, और वर्ड मीनिंग आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, जो जो डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग बहुत सारे हैं इस पोएम के अंदर, ठीक है। तो वो बोलते हैं, and who art thou said I to the soft falling shower. Thou मतलब होता है यू, ठीक है। तो वो पूछते हैं रेन से, हु आर यू, तुम कौन हो। सेड आई, आई कौन है यहाँ पे, हमारे पोएट है। To the soft falling showers, soft falling shower क्या है, रेन है। तो आप ऐसे लिखते रहो अपनी एनसीईआरटी में, आई कौन हो गए, हमारे पोएट हो गए, ठीक है। हु आर दाउ मतलब क्या है, एंड हु आर यू, मैंने पूछा किससे, रेन से पूछा मैंने। With strange tale give me an answer as here translated. फिर वो कहते हैं कि मुझे भी बड़ा अजीब लगा। विद स्ट्रेंज, स्ट्रेंज मतलब अजीब होता है। विद स्ट्रेंज टू टेल, हमें उन्हें हमें बताते हुए अजीब लग रहा है कि रेन को जब उन्होंने पूछा तुम कौन हो, तो रेन ने उन्हें जवाब दे दिया, ठीक है। तो and who are you said I to the soft falling showers with strange to tell give me an answer as here translated. तो विद स्ट्रेंज टू टेल, उन्हें भी अलग लग रहा है बताते हुए, वो कह रहे हैं बट हाँ उसने मुझे जवाब दिया रेन ने, और जो जो रेन ने मुझे जवाब दिया था मैंने यहाँ पे ट्रांसलेट कर दिया है, ठीक है। तो ये दोनों जो लाइंस थी ये पोएट ने कही है। अब ये वाली जो लाइन है ये रेन कह रही है, ठीक है। तो ये रेन कहेगी। रेन क्या कहती है, I am the poem of earth, कि मैं अर्थ की पोयम हूँ, ठीक है। Said the voice of the rain, eternal I rise. Eternal मतलब क्या होता है, नेवर एंडिंग, कि मैं हमेशा चलती रहूंगी। आई राइज इम्पालेबल, इम्पालेबल मतलब कि कोई ऐसी चीज़ जिसे आप डिस्क्राइब ना कर पाओ, पता ही ना चले आपको, जो है रेन राइज करती है। Out of the land and the bottomless sea, Out of the land, land से बॉटम सी से। अब इसका मतलब क्या होगा इस यहाँ पे इवेपोरेशन का प्रोसेस बता रही है रेन कि मैं ओरिजिनेट कैसे होती हूँ। जैसे हमने पढ़ा है कि लैंड से और जो सी होता है, रिवर हो गई, इन सब जगहों से जो पानी होता है वो इवेपोरेट होके ऊपर जाता है, फिर बादल बनते हैं, फिर वापस से बारिश होती है। तो इसी प्रोसेस को पोएम फॉर्म में जो है रेन खुद कह रही है कि मैं पोएम हूँ अर्थ की, एटर्नल एटर्नल है रेन, ठीक है। It will never stop raining. अगर हम वाटर को जो है ओवर यूज़ ना करें तो वाटर का तो एक हमारा इतना एसेंशियल है हमारी लाइफ के लिए, और जो गॉड है उन्होंने हमारे को एज अ कैसी रिसोर्स दी है वो कि वो रिचार्ज हो जाएगी। अगर हम वाटर का ओवर यूज़ ना करें तो पानी कभी ख़त्म नहीं होगा अगर हम ओवर यूज़ नहीं करेंगे तो, क्योंकि it is rechargeable. Bottomless sea से, हर जगह से, लैंड पे से पानी जो होता है इवेपोरेट होके ऊपर जाता है, फिर बादल बनते हैं, फिर बारिश होती है, तो ये साइकिल तो चलती रहेगी। वो तो हमारी गलती है ना, हम ओवर यूज़ कर रहे हैं। तो वो कहती है एटर्नल आई राइज कि मैं एटर्नल हूँ, मैं नेवर एंडिंग हूँ। Out of the land and the bottomless sea. Impalpable मतलब which can not be, you need not describe कि कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, ये ऐसे क्यों ऊपर जा रही है, इवेपोरेशन के लिए जा रही है, वी नो, बट स्टिल जो आप देख भी नहीं सकते हो, आपको पता चलता है कभी इवेपोरेशन हो रहा है, कुछ समझ में आएगा कहीं पे जाके आपको क्या दिखाई देगी ऐसे ज-, जाते हुए? नहीं दिखता नहीं है, but this is happening all over us. हर जगह कहीं ना कहीं इवेपोरेशन का प्रोसेस चल रहा होगा, हमें नहीं दिखेगा, बट नेचर अपना जो है प्रोसेस ऑनगोइंग रखता है, नेचर में हर कुछ होता रहता है, ठीक है। तो ये हुआ हमारा फर्स्ट स्टैंजा। आगे बढ़ते हैं, upward to heaven whence vaguely form. तो अब रेन आगे बताती है कि मैं जो है बॉटमलेस सी से कहाँ जाती हूँ, अपवर्ड टू हेवन, हेवन मतलब ऊपर जाती हूँ मैं, वेंस वेगली फॉर्म, वेंस मतलब है यहाँ पे वेयर, ठीक है। तो हेवन में ऊपर जाके वहाँ पे जाके मैं क्या बन जाती हूँ, वेगली सा कुछ बन जाती हूँ। वेग आपको पता है मतलब कोई चीज़ जो क्लियरली ना बनी और क्लियरली ना बने हुए होते हैं हमारे बादल। जैसे हम कभी बादल को देखते हैं ना तो कहते हैं अरे ये चूहा दिख रहा है, ये देखो भैया यहाँ पे ऐसे कुछ कार्टून बने हुए दिखते हैं हमारे को। कभी हम कहते हैं ये चिड़िया दिख रही है, ये इंसान बना दिख रहा है। बादलों के अंदर हमें कोई कोई अलग अलग चीज़ें दिखती है अपने परसेप्शन के हिसाब से। तो वही चीज़ वो बता रही है हमारे को रेन कि फिर मैं हेवन में जाती हूँ और वहाँ पर वेग से स्ट्रक्चर बना देती हूँ जिनको हम क्लाउड कह सकते हैं। All together change and yet the same. और जब मैं क्लाउड बन जाती हूँ तो मैं बिल्कुल चेंज हो जाती हूँ। पहले मैं वाटर ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में थी, अब मैं बिल्कुल एक क्लाउड की फॉर्म में आ चुकी हूँ, मैं चेंज हो चुकी हूँ, बट वो मैं ही हूँ, मैं सेम हूँ अभी भी। तो आप रेन का नेचर देख रहे हो, रेन का नेचर कैसे चेंज होता रहता है। पहले वो इवेपोरेटेड वाटर बन गया, फिर वो क्लाउड बन गया, क्लाउड से फिर वाटर ड्रॉपलेट्स बन के आता है, तो उसका नेचर चेंज होता रहता है, ठीक है, स्टेट चेंज होती रहती है, बट वो है हमारी रेन ही, ठीक है। I descend to lave the drought's atomies, dust layers of the globe. तो अब क्या बता रही है वो कि अब यहाँ पे उसने अपना फॉर्मेशन बता दिया रेन ने कि मैं क्लाउड बन चुकी हूँ। फिर क्लाउड बनने के बाद वो बताती है I descend to lave. Descend मतलब होता है केम डाउन, नीचे आना, और लेव मतलब होता है वॉश करना। तो देखो खुद ही बता दिया उसने कि जब मैं क्लाउड बन जाती हूँ तो उसके बाद मैं फिर से नीचे आती हूँ वॉश करने के लिए ड्रॉट्स को। ड्रॉट यानी कि जहाँ पे सूखा पड़ा होता है तो उसको हटाने के लिए।
एटमीज यानी कि स्मॉल पार्टिकल्स को, यानी धूल वूल जो हो जाती है उसको वॉश करने के लिए और डस्ट लेयर को वॉश करने के लिए ग्लोब पे से। कभी आपने बारिश होने के बाद देखा है मौसम और माहौल कैसा होता है, ऐसा लगता है सब कुछ धुल चुका हो, पत्ते भी ऐसे लगते हैं लाइट ग्रीन कलर के बिल्कुल साफ हो जाते हैं। आसपास में भी अगर आप एटमॉस्फेयर देखोगे तो क्लियर दिखता है क्योंकि डस्ट की लेयर हट चुकी होती है। तो यही बात रेन कह रही है कि मैं जब बादल बन जाती हूँ उसके बाद आई डिसेंड टू जो है wash the drops, atoms, dust layers of the globe, ठीक है। And all that in them without me was seeds only latent unborn. और अब लास्ट में जो है रेन बताती है हमें कि अगर वो नीचे नहीं आती, मतलब कि अगर वो जो है अर्थ पे नहीं आती, अगर बारिश नहीं होगी तो क्या हो सकता है। और वो बारिश होती किस लिए, सो that जो है जो सीड्स हो गए, जो लैटेंट है, जो अनबॉर्न है, यानी कि जो अभी तक जगह नहीं है, लैटेंट मतलब क्या होते हैं, हिडन, बरीड है, वो अनबॉर्न है, तो वो बॉर्न नहीं होंगे जब तक रेन नहीं आएगी। यहाँ से मतलब है वो खेत, वो फसलें जो बारिश के आने का इंतज़ार करती हैं, वो बीज जो मिट्टी के अंदर हिडन है, बरीड है, वो बारिश का इंतज़ार करते हैं कि कब बारिश की बूंदें आएंगी और वो जो है एक पेड़ में बदल जाएंगे, वो एक क्रॉप में बदल जाएंगे। तो वो कह रही है मैं किसके लिए आती हूँ, मैं बारिश किस के लिए आती हूँ, मैं अर्थ के लिए आती हूँ, ड्रॉट हटाने के लिए आती हूँ, धूल मिट्टी हटाने के लिए आती हूँ, अर्थ को पूरा वॉश करने के लिए आती हूँ, साथ ही के साथ में मैं उन सीड्स के लिए आती हूँ जो लैटेंट है, लैटेंट मतलब बरीड है, हिडन है, सैंड के नीचे है, सॉइल के नीचे है और वो अनबॉर्न है, अभी वो बॉर्न नहीं हुए हैं। मैं अगर पानी आ जाएगा तो ऑब्वियसली फिर वो सनलाइट भी होगी एंड then वो बॉर्न हो जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हमें रेन बताती है सेकेंड स्टैंजा में कि वो है कौन, ठीक है। And forever by day and night I give back life to my own origin and make pure and beautify it. अब वो फाइनली क्या कहती है, फॉर एवर, हमेशा मेरा यही काम है, रात दिन, I give back life to my own origin, मेरे ओन ओरिजिन को मैं फिर से लाइफ देती हूँ। अब हमारी रेन का ओरिजिन क्या है, अर्थ। कहाँ से निकली है रेन, वाटर ड्रॉपलेट से इवेपोरेट होकर कहाँ से जा रहे हैं, अर्थ से ही तो जाने हैं, ठीक है। और वो वापस आके अर्थ को ही रेजुविनेट करती है। देखा है ना आपने, धरती कितनी खुश होती है जब बारिश आती है, हर जगह पेड़ पौधे सब वॉश हो जाता है, कितना सुहाना सा मौसम होता है। और रेन कितनी ज़रूरी है, वाटर कितना ज़रूरी है हमारे लिए, वी ऑल नो, वाटर के बिना हमारी लाइफ नहीं एग्जिस्ट कर सकती है। तो वो कह रही है कि I give back life to my own origin. Originate भी रेन जो है धरती से हुई है और आके गिव बैक लाइफ, अगर रेन नहीं होगी तो वी कैन नॉट सर्वाइव। तो अपनी ही ओरिजिन को सर्वाइव करवाती है रेन। तो ये वो हमें बताती है और प्योर भी करती है, ब्यूटीफाई भी। ऐसा थोड़ी सिर्फ खाली हम पानी पीते नहीं, it makes everything pure, it makes everything beautiful, ठीक है। For song issuing from its, अब जो है, अब ये जो ये वाली लाइन्स है ना जो ब्रैकेट में लिखी हुई हैं, अब ये हमारे जो है पोएट ने लिखी है, ठीक है। यहाँ तक रेन ने बता दिया भाई मैं ये हूँ। अब हम आगे पढ़ते हैं वो लाइनें जो पोएट ने की है। पोएट कहते हैं for song Issuing from its birthplace after fulfillment and wandering, ragged or unragged, duly with love returns. तो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ वो क्या कहना चाह रहे हैं। पोएम आपके यहाँ पे कंप्लीट है। ये जो ब्रैकेट में लाइन्स है, अब यहाँ पे पोएट क्या करते हैं, रेन का कंपैरिजन एक सॉन्ग से या एक पोएम से करते हैं। जो पोएम वो खुद भी लिख रहे हैं या जो सॉन्ग्स होते हैं, म्यूजिक जो होता है, उससे कंपेयर करते हैं। तभी उन्होंने जो रेन है उसको पोएम ऑफ अर्थ भी बोला था, कंपैरिजन करा था उन्होंने, अ, जो है कहा कि पोएम ऑफ अर्थ है रेन। अब वो ऐसा क्यों कहते हैं? वो कहते हैं जैसे एक सॉन्ग होता है ना, एक आर्टिस्ट जब कोई सॉन्ग लिखता है, जब कोई सॉन्ग बनता है, कोई म्यूज़िक बनता है, जैसे किसी ने पोएम लिखी है अगर कोई, तो वो भी इसी तरीके का काम करती है जैसे रेन करती है। For song issuing from its birth place, song को लिखता कौन है? एक राइटर लिखेगा, म्यूज़िक कंपोजर बनाएंगे उसको, म्यूज़िक को, पोएम राइटर पोएम लिखेगा, ठीक है। आफ्टर फुलफिलमेंट वॉन्डरिंग रेग्ड और अनरेग्ड, फिर जब कोई भी पोएम लिख रहा है अगर कोई, या किसी ने कोई गाना बनाया है, तो वो भी ऑल ओवर द वर्ल्ड घूमेगा। जैसे कोई गाना अगर आज के ज़माने में भी लॉन्च होता है तो पूरे वर्ल्ड में पता है, कुछ लोग सुनेंगे उसे, कुछ लोग नहीं सुनेंगे उसे, किसी लोगों को अच्छा लगेगा वो सॉन्ग, किसी को नहीं लगेगा अच्छा। रेग्ड और अनरेग्ड, रेग्ड मतलब होता है केयर करना, अनरेग्ड होता है ना केयर करना। ड्यूली विद लव रिटर्न, अभी समझाती हूँ आपको क्या है। तो पोएट ने यहाँ पे अब रेन का कंपैरिजन करा है अपनी लिखी हुई पोएम से या गानों से। वो कहते हैं जैसे रेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नेचर के लिए और ह्यूमन एग्जिस्टेंस के लिए, सेम is music. हम इंसान के लिए म्यूज़िक भी वैसे ही वर्क करता है। और जैसे रेन अपने ओरिजिन से ही निकलती है और वापस आ जाती है ओरिजिन के पास, वैसा ही म्यूज़िक और पोएम्स काम करती हैं। एक राइटर जब उन्हें लिखता है तो वो पूरे वर्ल्ड के पास होती है कि वो उन्हें सुने या ना सुने, उनकी मर्ज़ी है। और फिर वो वापस उस राइटर को आके एक सुकून महसूस कराती है। जब, क्योंकि जब भी अगर कोई राइटर या म्यूज़िक कंपोजर या सॉन्ग राइटर सॉन्ग लिखते हैं तो ऑब्वियसली उन्हें भी एक पीस ऑफ माइंड बहुत ज़्यादा मिलता है, चाहे लोग पसंद करें या ना पसंद करें, एक सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट होता है, एक हैप्पीनेस होती है उस इंसान के अंदर, ठीक है। और जो लोग सुनेंगे उन्हें तो बहुत ही अच्छा लगेगा, जो इस पोएम को पढ़ के उन्हें अच्छी लगी उन्हें ब्यूटीफुल फील होगा। वैसे ही जैसे रेन जब आती है तो पूरी अर्थ ब्यूटीफुल हो जाती है, वैसे ही सु-, हमारी सोल को ब्यूटीफुल बनाता है, हमारी सोल को एनरिच करता है म्यूज़िक। तो यही चीज़ वो कह रहे हैं कि जैसे रेन है अर्थ के लिए, वैसे एक ह्यूमन के लिए, एक ह्यूमन मैनकाइंड के लिए म्यूज़िक भी ऐसी वर्क करता है। जैसे रेन आने पे अर्थ बिल्कुल रिफ्रेश रेजुविनेट हो जाती है, वैसे ही म्यूज़िक, सॉन्ग, पोम्स से हमारा माइंड और हमारी बॉडी, हमारी सोल जो है रिलैक्स हो सकती है और रेजुविनेट हो सकती है। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं for song issuing from its birth place after fulfilment wandering ragged और अनरेग्ड ड्यूली विद लव रिटर्न्स। तो जिस तरीके से सॉन्ग होता है, जिस तरीके से पोएम होती है, वैसे ही सॉन्ग होता है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया रेग्ड और अनरेग्ड मतलब क्या है, केयर्ड फॉर और not care for. It doesn't affect the rain not the poet if someone listen to the rain और नॉट। तो अब वो पोएट ब्लास्ट मतलब ये है रेन आ रही है, कोई बैठ के रेन को सुन रहा है या नहीं, या कोई पोएम की जो हमारे पोएट है उनकी पोएम को पढ़ रहा है या नहीं, उन्हें उस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। उन्होंने एक पोएम लिखी, उन्हें वो चीज़ खुद में बहुत अच्छी लगती है। कोई तारीफ़ करे आके अरे सर जी आपकी पोएम बहुत बढ़िया लगी, उन्हें ये नहीं चाहिए। किसी ने सुनी हो अच्छी लगी तो भी ठीक है, नहीं सुनी हो, नहीं देखी हो, नहीं पढ़ी हो तो भी ठीक है। उन्होंने लिखा है वो उनके लिए सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट है। सेम इज़ रेन, रेन आएगी अपना काम करेगी, कुछ लोगों को रेन पसंद नहीं होगी, रेन को उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो विद दिस ये पोएम पूरी कंप्लीट हो गई। Class 11 English की पोएम चाइल्डहुड। और अगर आपको बाकी चैप्टर्स पढ़ने हैं Class 11 English के, पोएम पढ़नी है, राइटिंग सेक्शन, रीडिंग सेक्शन देखना है, तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिए। Full syllabus is given on my channel. सभी वीडियोस को मैंने क्रिएट कर दिया, तो जाके आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। और अगर नोट्स चेक करने हैं हर एक चैप्टर के या पोएम की समरी, क्वेश्चन आंसर, तो उसके लिए इंस्टाग्राम आईडी लिंक आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, तो आप इंस्टाग्राम आईडी से जाके सिर्फ english ही नहीं, history, political geography, economics, physical education, बहुत सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स इंस्टाग्राम पे आपको मिल जाएंगे। और इन सभी सब्जेक्ट की वीडियोस देखनी है तो वो जाके चैनल से देख सकते हो। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी पोम जिसका नाम है चाइल्डहुड, और इसके राइटर हैं मार्कस नेटन। बेसिकली इसमें बार बार ये क्वेश्चन पूछेंगे कि भाई मेरा चाइल्डहुड कहाँ गया, मेरा बचपन कहाँ गया। कई बार हम भी ये सोचते हैं कि अरे कितनी जल्दी हम बड़े हो गए, अम, मतलब कि हमारे को ना, हमारे में बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं। बचपन में बहुत केयर फ्री रहते हैं हम लोग, ज़्यादा किसी बात की टेंशन नहीं होती है। और childhood one of the best time of our life. अब वो ये चाह रहे हैं हमारे पोएट देखना कि भाई ऐसा कब हुआ है when I stop being a child, ऐसा कब ऐसा लगा मेरे को कि भाई मेरा बचपन कहाँ चला गया, उन्हें समझ में ही नहीं आया। तो वो जानना चाह रहे हैं कि कब वो बच्चे से बड़े हो गए थे, ठीक है। तो वो पहले स्टैंजा में पूछते हैं when did my childhood go. यहाँ पे वो टाइम पूछ रहे हैं, कभी-कभी वो वेयर कुछ और भी लगाएंगे, तो स्टार्ट वो करते हैं when, time पूछ रहे हैं when did my childhood go, was it the day I cease to be 11। Cease मतलब होता है स्टॉप होना। तो वो कह रहे हैं क्या वो वो दिन था जब मैं 11 साल का नहीं रहा, यानी कि वो सोच रहे हैं कि जब मैं 12 का हो गया या मैं 13 का हो गया, जब मैं टीनेजर बन गया, क्या तब मेरा चाइल्डहुड चला गया। Was it the time I realized that hell and heaven could not be in geography? तो वो पूछते हैं कि क्या वो दिन था वो जिस दिन मुझे पता चला हेल और हेवन सच्ची में नहीं होते हैं, ज्योग्राफी की बुक में नहीं होते हैं।
या
And therefore could not be, was that the day, मतलब कि क्या वो वो दिन था। अब यहाँ पे वो हेल एंड हेवन जो है, अ, ज्योग्राफी के बुक में, मतलब से उनका ये है कि जब मुझे एजुकेशन मिलनी शुरू हुई, जब मैंने पढ़ना लिखना स्टार्ट करा, जब मैं स्कूल गया, जब मैं एजुकेटेड हो गया, मुझे सही गलत की पहचान करनी आ गई, मेरे को बहुत सारी चीज़ों की नॉलेज मिल गई, क्या तब मेरा बचपन चला गया, तब मैं थोड़ा थिंकिंग वाइज अपना जो है, अ, मेच्योर हो गया, क्या वो समय था जब मेरा चाइल्डहुड चला गया, ठीक है। तो वो ये कहना चाह रहे हैं इससे। अब आगे बढ़ते हैं तो वर्ड मीनिंग देख लेते हैं, go and cease to be stop और रियलाइज मतलब अंडरस्टूड, ठीक है। तो विद दिस नेक्स्ट स्टैंजा पे आते हैं हम। अगला स्टैंजा आता है, फिर से वो पूछते हैं when did my childhood go, Was it the time I realize that adults were not all they seem to be? वो कहते हैं क्या वो वो समय था जिस दिन मुझे समझ में आया कि एडल्ट्स यानी कि जो बड़े लोग होते हैं वो वैसे नहीं होते जैसा वो दिखाते हैं। यानी कि जैसे हम कहते हैं ना बचपन में सब हमारे को समझाते हैं आपको प्यार से रहना चाहिए, लड़ाई नहीं करनी चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, और कभी-कभी हम अपने बड़ों को ये सब करता हुआ देखते हैं, लड़ते भी हैं और कभी किसी को हर्ट भी करते हैं, झूठ भी बोल देते हैं हमारे सामने। इवन तो बच्चों को समझते हैं झूठ मत बोलो, और बच्चों के सामने भी फिर झूठ बोल देते हैं पेरेंट्स या कोई बड़े लोग अगर तो। तो ये चीज़ वो कह रहे हैं कि क्या तब मुझे लगा कि मेरा बचपन तब चला गया कि जब मुझे पता चला कि एडल्ट जो जैसा दिखाते हैं जैसा प्रिटेंड करते हैं वैसे नहीं है। They talked of love and preached of love, but did not act so lovingly. Was that the day? तो वो कहते हैं कि कहते हैं प्यार करो, अच्छी अच्छी बातें सिखाते हैं, बट खुद वैसे रिएक्ट नहीं करते हैं, खुद वैसे लविंगली नहीं रहते हैं, खुद प्यार नहीं करते हैं, ना ही उस तरीके से काम करते हैं जैसे हमें सिखाते हैं। क्या वो वो दिन था? दोबारा क्वेश्चन करते हैं। फिर वो कहते हैं when did my childhood go? Was it when I find my mind was really mine to use whichever way I choose? तो अब वो यहाँ पे कह रहे हैं कि क्या मेरा बचपन उस दिन चला गया जिस दिन मुझे पता चला कि मेरा दिमाग मेरा खुद का है और मैं जो रास्ता चाहूँ वो चुन सकता हूँ। यानी कि जब मेरे में एक सेंस ऑफ इंडिविजुअलिटी आई कि मुझे लगा कि मैं, मेरी लाइफ है, मैं अपने डिसीजंस खुद ले सकता हूँ, मैं इंडिविजुअली वर्क कर सकता हूँ। जैसे हम कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में आके हो जाते हैं कि now we are individual, हम पेरेंट्स से इतना पूछेंगे बट स्टिल अपना डिसीजन भी हमारा कहीं ना कहीं मैटर करेगा कि हम क्या रास्ता चुने, क्या हमारे लिए सही है गलत है। क्या वो वो दिन था जिस दिन मैंने अपने दिमाग की सुननी शुरू कर दी, या मेरे, मैं अपने ऊपर जो है रिस्पॉन्सिबल हो गया, ठीक है, मैं इंडिपेंडेंट हो गया। क्या वो दिन था जिस दिन जो है मेरा बचपन चला गया? ठीक है, तो पूरा आप पढ़ लो, इसको समझ में आ जाएगा। When did my childhood go? Was it when I found my mind was really mine to use whichever way I choose, producing thoughts that were not those of other people but my own and my alone? तो वो फिर से देखो इस चीज़ पे कहने, क्योंकि बचपन में हम बहुत बड़े लोगों की बात मानते हैं, अपने से बड़ों की, जो वो कहते हैं हमें वो करना होता है। तो वो कह रहे हैं क्या मेरा बचपन तब चला गया जब मेरे दिमाग ने प्रोड्यूस करना शुरू करा थॉट्स को that were not those of other people, जब मतलब कि दूसरों की बातें मैंने मानना बंद कर दिया, मैं अपने दिमाग के सुनने लग गया सिर्फ और सिर्फ अपनी। क्या उस दिन मेरा बचपन चला गया था? वॉज that the day? तो उनको कुछ नहीं पता। पहले वाले में स्टैंजा में उन्होंने क्या कहा, जब 11 साल का होना बंद हो गया, जब स्कूल की किताबों से नॉलेज मिलनी शुरू हुई, या जब पता चला कि एडल्ट्स वैसे नहीं होते जैसे दिखाते हैं, या जब मेरे में इंडिविजुअलिटी आ गई, जब मैंने अपने दिमाग को चलाना शुरू करा, कब गया मेरा बचपन? उन्हें आंसर नहीं मिला। क्वेश्चन क्वेश्चन कर रहे हैं, अभी तक आंसर नहीं मिला है इन्हें, सोच रहे हैं कब गया उनका बचपन और कहाँ गया, समझ में नहीं आया उन्हें। ठीक है, तो सीम मतलब अपीयर, प्रीच मतलब टॉट, एक्ट मतलब बिहेव लविंगली विथ कंपैशन और लव फॉर अदर्स। तो ये इसके वर्ड मीनिंग्स थे। अब लास्ट में वो बोलते हैं where did my childhood go. पहले तो वो when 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 कर रहे थे, यानी कि किस समय उनका चाइल्डहुड गया। अब वो पूछ रहे हैं कि उनका बचपन कहाँ चला गया, कोई जगह भी तो होगी जहाँ उनका बचपन गया है। तो वो कहते हैं where did my childhood go, it went to some forgotten place. वो किसी फॉरगॉटन यानी कि अननोन जगह पे चला गया है जो उनको नहीं मिल रही है।
और वो जगह कहाँ पे है वो हमें थोड़ा सा हिंट भी दे देते हैं। That is hidden in an infant's face, that's all I know. तो वो कहते हैं अगर मुझे आज के समय पे अगर अपने बचपन को देखना हो तो वो सिर्फ मुझे दिखता है एक इन्फेंट, यानी कि एक बेबी जो होता है उसके फेस में, that's all I know.
उन्होंने उन्होंने।
Infant लिखा है बेबी, क्योंकि बेबी ही आजकल इतने मासूम होते हैं कि उनमें आपको जो है, जो मतलब कि इन्फेंट स्टेज होती है ना अपनी, टॉडलर वाला आप समझ लो, उस स्टेज में वो कह रहे हैं उनको देख के मुझे जो है एक बचपन का एहसास होता है, ऐसा लगता है कि हाँ इनमें है बचपना। तो where did my childhood go, it went to some forgotten place that is hidden. उनके हिसाब से वो फॉरगॉटन प्लेस है, वो उसको ढूंढ नहीं पा रहे हैं, बट हाँ वो उन्हें दिख जाती है hidden in an infant's face, that's all I know. Hidden मतलब छुपी हुई, इन्फेंट मतलब स्मॉल चाइल्ड हो गया, अनरिमेंबर्ड, ठीक है। तो वो उनको एक बेबी के फेस में ही, या आप मानो कि 5 से 6 साल तक के बच्चे के बीच में वो बचपना होता है ना, फिर धीरे धीरे हम भी सेवन्थ एट्थ नाइन्थ टेन होते होते बच्चे भी बड़े होने शुरू हो जाते हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि कहाँ गया मेरा बचपन, अब मुझे देखना हो तो वो मुझे बच्चों के फेस में ही दिख सकता है। तो विद दिस ये पोएम भी आपकी कंप्लीट, वर्ड मीनिंग्स भी हाँ मैंने आपको कवर करा दिया है। ये इस पोएम का स्टैंजा वाइज एक्सप्लेनेशन है। अगर ये चेक करना है आपको इसके नोट्स चाहिए, या फिर अगर आपको पोएम के पोएटिक डिवाइसेस चेक करने हैं तो उसके लिए नेक्स्ट वीडियो गिवन है पोएटिक डिवाइसेस, वहाँ से देख सकते हो। और सभी नोट्स को एक्सेस करने के लिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी चेक कर सकते हो, वो आपको स्टार्टिंग में स्क्रीन पे भी दिखी होगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहाँ पे हर एक चैप्टर के नोट्स गिवन है, समरी भी गिवन है, तो you can check it out. मैं चलती हूँ, bye, take care and best of luck.